Hello everyone, कैसे हैं आप सब? होप सब सेफ होंगे, सुरक्षित होंगे। आज हम डिस्कस करेंगे जुलाई मंथ की Due Dates, चाहे वो GST एक्ट में हो, चाहे वो पीएफ में हो, चाहे ईएसआई, चाहे टीडीएस, चाहे Income Tax, जो भी Dates जो, जो जुलाई मंथ में फॉल कर रही है उसको हम देखेंगे। तो हमने कोशिश करी है कि एक ही शीट में सारी Due date जो है एक ही जगह पे कोलैबोरेट कर सके, ताकि इसको रेफर करने में आसानी हो। तो हम पहले फर्स्ट ऑफ ऑल GST की बात करते हैं। तो GST में थ्री बी के रिस्पेक्ट में मार्च, मार्च मंथ की जो Due date है वो कैटेगरी वन स्टेट की जो फॉल कर रही है वो थर्ड ऑफ जुलाई 2020 है, अगर, अगर टर्नओवर फाइव करोड़ से कम है। तो अभी हम डिस्कस कर रहे हैं वो वाली कैटेगरी जिनकी टर्नओवर फाइव करोड़ से कम है और अलग-अलग जो कैटेगरी वन या टू में फॉल कर रही है। कैटे-, अगर कैटेगरी टू में फॉल कर रही है स्टेट तो मार्च मंथ की जो Due date है वो है फिफ्थ ऑफ जुलाई। और अगर अप्रैल मंथ की बात करें तो अप्रैल मंथ में कैटेगरी वन स्टेट की जो Due date है वो सिक्स्थ ऑफ जुलाई है अप्रैल मंथ की। और अगर कैटेगरी सेकंड स्टेट पे फॉल करती है वो वाली स्टेट जिसकी रिटर्न फाइल होनी है तो अप्रैल मंथ की उसकी Due date होगी नाइन्थ ऑफ जुलाई 2020। और अगर हम मई मंथ की बात करें तो कैटेगरी वन स्टेट के लिए मई मंथ की जो Due date है वो ट्वेल्थ जुलाई 2020 है। और कैटेगरी सेकंड में मई मंथ के लिए जो Due date है फोर्टीन जुलाई 2020 है। ऐसे ही जून मंथ की बात करें तो कैटेगरी वन में स्टेट फॉल कर रही है तो उसकी Due date पड़ेगी ट्वेंटी सेकेंड जुलाई 2020 और कैटेगरी सेकंड स्टेट पे फॉल करेगी तो जून मंथ की Due date पड़ेगी ट्वेंटी फोर्थ जुलाई 2020। ये जो Due dates हैं इसके, इसके बाद भी अगर फाइल होती है तो लेट फी जो है वो रिस्ट्रिक्ट हो जाएगी। हम इसके रिगार्डिंग Notification 57 oblique 2020 already cover कर चुके हैं, लेकिन वो अगर 30 सितंबर से पहले फाइल हो जाती है तो उसकी जो लेट फी है वो रिस्ट्रिक्ट हो जाएगी 500 पर, पर रिटर्न तक। लेकिन अगर टैक्स पेबल नहीं है तो उस केस में वो जो है लेट फी पूरी की पूरी नील हो जाएगी। तो कैटेगरी वन के जो स्टेट्स हैं वो हम देख लेते हैं, जिसमें फॉल कर रहे हैं छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, गोवा, कर-, केरल, तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, दमन एंड दीव, दादर एंड नागर हवेली, पौंडीचेरी, अंडमान एंड निकोबार और लक्षद्वीप। और जहाँ पे कैटेगरी सेकंड, कैटेगरी सेकंड है ये, सॉरी, कैटेगरी सेकंड के केस में हिमाचल प्रदेश, पंजाब, उत्तराखंड, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, असम, वेस्ट बंगाल, झारखंड, उड़ीसा, जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख, चंडीगढ़ और दिल्ली। तो इन, इनके हिसाब से जो है कैटेगरी वन और कैटेगरी टू दोनों की जो Due dates हैं वो अलग-अलग, अ, जो है मेंशन की गई है। और अगर टर्नओवर जो है पाँच करोड़ से ऊपर है तो उस केस में क्या होगा, अगर टर्नओवर मोर देन फाइव करोड़ है तो जून मंथ की जो Due date है उस केस में ट्वेंटियथ जुलाई, जो कि नॉर्मली, अ, है वैसे ही, वैसे भी ट्वेंटी जुलाई ही है तो वही इसमें Due date है। इसके बाद भी अगर फ़ाइल होती है तो लेट फ़ी जो है वो तो रिड्यूस हो जाएगी, Notification का इफ़ेक्ट आ जाएगा, लेकिन इन केसेस में Interest लगेगा। अगर ये डेट ये डेट क्रॉस हो गई तो Interest लेवी होगा, तो इसलिए बेटर है ये टाइमली फ़ाइल हो। अब हम बात करते हैं GSTR वन की। GSTR वन जो कि Notification 53 ऑब्लिक 2020 में स्पेसिफाइड करी थी इनकी Dates, तो अगर अप टू 1.5 करोड़ है और क्वार्टरली रिटर्न मोड क्वार्टरली है तो उस केस में जो है ओरिजिनल Due to Due date तो थर्टी अप्रैल है, लेकिन जो एक्सटेंड जो Extended डेट है वो सेवनटीन जुलाई 2020 है। अगर हम बात करें जहाँ पे टर्नओवर 1.5 करोड़ से ज़्यादा है तो उसमें मार्च मंथ की जो Due date है वो टेंथ ऑफ़ जुलाई फॉल कर रही है और अप्रैल मंथ की ट्वेंटी फोर्थ ऑफ़ जुलाई फॉल कर रही है, मई जून की मई मई मंथ की ट्वेंटी जुलाई 2020 फॉल कर रही है। और अगर अप टू 1.5 करोड़ है तो इस फाइनेंशियल ईयर की अप्रैल मई जून की जो है वो थर्टी फ़र्स्ट जुलाई फॉल कर रही है। तो ये सारी ये सारी जो Dates हैं ये भी जुलाई मंथ में ही फॉल कर रही हैं। अगर हम कंपोजिशन के रिस्पेक्ट पे बात करें तो कंपोजिशन में मेनली चार Complaice's जो बन रहे हैं इस मंथ में। फ़र्स्ट जो है compliance C M P zero eight file करना होगा fourth quarter of financial year nineteen twenty का, तो उसकी Due date है seventh of July 2020। Seventh of July 2020 तक C M P zero eight file होना है फोर्थ क्वार्टर ऑफ़ 1920 का। और अगर और seven eighteenth July 2020 due date है first quarter of financial year 2021 की C M P zero eight file करने की एटीन्थ, जो कि नॉर्मली होती है, तो वही डेट फॉल कर रही है eighteenth July 2020। GSTR four file करने की जो ईयरली रिटर्न जानी है GSTR four financial year 1920 की, उसकी जो Due date है वो भी फिफ्टींथ जुलाई 2020 है। और आईटीसी जीरो फोर जिसने कंपोजिशन स्कीम ऑप्ट करी है इस इस करंट फाइनेंशियल ईयर में, फाइनेंशियल ईयर 2021 में, तो उसको भी थर्टी फ़र्स्ट जुलाई 2020 तक आईटीसी जीरो थ्री भी फ़ाइल करना होगा। तो ये चार Complaice's हमारे कंपोजिशन कंपोजिशन स्कीम में जो है, जिसने भी कंपोजिशन स्कीम ली हुई है तो उसको ये चार कंप्लायंस जो है जुलाई मंथ के अंदर जो है फुलफिल करने हैं। अब हम बात करते हैं Income Tax की। Income Tax में अगर हम बात करें तो सेवंथ जुलाई 2020 जो है जून मंथ की जो टीडीएस जमा करना था उसकी Due date थी, ठीक है। और सेवंथ जुलाई 2020 ही अगर किसी असेसिंग ऑफिसर ने परमिट किया हुआ है क्वार्टरली जो है टीडीएस डिपॉजिट करने के लिए अंडर सेक्शन 192, 194 ए, 194 डी, 194 एच में, तो उस केस में जो है उसकी Due date भी सेवंथ ऑफ़ जुलाई 2020 थी।
और फिफ्टींथ फिफ्टींथ जुलाई 2020 तक क्वार्टरली स्टेटमेंट टीसीएस की जमा करनी है। कौन से कौन से पीरियड की? अप्रैल से लेकर जून का जो क्वार्टर है इस फाइनेंशियल ईयर का, फाइनेंशियल ईयर 2021 का, उसकी Due date है फिफ्टींथ जुलाई 2020। ऐसे ही सेम टीडीएस के केस में जो गवर्नमेंट ऑफिशियल के केस में जो डिडक्टर अगर गवर्नमेंट ऑफिशियल गवर्नमेंट ऑफिसेज है तो उस केस में फिफ्टींथ ऑफ जुलाई जो है उसकी टीडीएस की भी क्वार्टरली स्टेटमेंट की डेट है। और जो टीडीएस डिपॉजिट करना है, टीडीएस डिपॉजिट की जो क्वार्टरली स्टेटमेंट फाइल करनी है first quarter of financial year 2021, तो उसकी Due date है थर्टी फर्स्ट जुलाई 2020। और पिछले साल की जो फाइनेंशियल ईयर 1920 में का फोर्थ क्वार्टर की रिटर्न कब तक जानी है? थर्टी फर्स्ट जुलाई 2020 तक, क्योंकि इसकी डेट एक्सटेंड हो गई थी तो दोनों की दोनों डेट जो है थर्टी फर्स्ट जुलाई 2020 तक हमें टीडीएस का भी कंप्लाई करना है। और थर्टी फर्स्ट जुलाई 2020 जो है हमें इन्वेस्टमेंट जो हमें क्लेम कर सकते हैं हम 1920 फाइनेंशियल ईयर 1920 में, उसकी जो डेट थी तीस जून तीस जून तक थी, जो कि एक महीना फर्दर एक्सटेंड कर दी थी ताकि हम उसको क्लेम कर सके फाइनेंशियल ईयर 1920 की इन्वेस्टमेंट में ही और उसकी डिडक्शन ले ले सके 80C, 80D, 80G और जो बाकी सेक्शन है उसकी डेट एक महीना और बढ़ गई थी, तो 31 जुलाई उन इन्वेस्टमेंट्स की भी लास्ट डेट है। और Income Tax Return की भी फाइनेंशियल ईयर 18-19 की, जो कि एक महीना और बढ़ा दी थी, तो 30 जून से दोबारा वो 31 जुलाई तक हो गई थी, तो इसकी भी 31 जुलाई 2020 लास्ट डेट है। 31 जुलाई 2020 के बाद हम Income Tax की फाइनेंशियल ईयर 18-19 की हम रिटर्न नहीं फाइल कर पाएंगे। और अगर हम ईएसआई और पीएफ की बात करें तो वो भी उसकी भी Due date जो है जून मंथ की वो फिफ्टींथ ऑफ जुलाई 2020 फॉल कर रही है। तो ये सारे जो उनसी भी Due dates जुलाई मंथ में फॉल कर रही हैं, अगर किसी का कोई Compiance इस पीरियड का रहता है तो उसको जरूर उसको कम, पूरा कर लें, ताकि किसी को भी लेट फी या Interest, लेट फी तो खैर अभी सितंबर तक जो है नहीं लगेगी, और अगर लगेगी तो रिड्यूस 500 तक रिड्यूस होके लगेगी, अदरवाइज पेनल्टी Interest वगैरह बेसिकली हमारा टारगेट होगी ये टाइम से जो है ये सारे Compiance हो जाएं, क्योंकि अपना यही है लक्ष्य, ना लगे पेनल्टी, ना लेट फी और ना ही Interest. तो होप ये इंफॉर्मेशन आपके लिए यूजफुल रही होगी और आप औरों को भी सर्कुलेट कीजिए, क्योंकि का, काफ़ी लोगों के जो Complaice's हो, हो, हो सकता है इस मंथ में फॉल कर रहे हो जुलाई मंथ में, और किसी का स्किप ना हो जाए, तो आप इसको और लोगों को भी शेयर कीजिए। तो इसी के साथ हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं फिर। Thank you, thank you very much. जय हिंद, जय भारत।